हाँ जी, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे प्यारे से चैनल Knowledge With Harshit में। HTET 2022 विद्यार्थियों की लिस्ट जारी, इनको करना होगा यह काम वरना दिक्कत आएगी। अपना नाम जरूर चेक करें। हाँ जी, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड ने जो है वो आज कुछ कैंडिडेट्स की जो है वो लिस्ट जारी किया है। उस लिस्ट में ये बताया गया है कि इन बच्चों को जो है वो एक फॉर्म भर कर देना होगा। अगर उन्होंने नहीं दिया है तो उनका आवेदन भी रद्द किया जा सकता है और उनको आगे भविष्य में प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तो चलिए ऑफिशियल नोटिस की ओर चलते हैं जो उन भिवानी बोर्ड की तरफ से आया है। तो आप ये देख सकते हैं, आप सभी संबंधित को सूचित किया जाता है कि हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा 2022 हेतु जिन अभ्यर्थियों द्वारा एक से अधिक बार आवेदन किए गए हैं उन अभ्यर्थियों की सूची बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट bsch.org.in पर उपलब्ध है। ये विद्यार्थी बोर्ड वेबसाइट पर उपलब्ध शपथ पत्र जो हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे, कंफर्मेशन पेज, आधार कार्ड और टेंथ या ट्वेल्थ की डीएमसी सहित बीस दस दो हज़ार बाईस यानी बीस अक्टूबर तक ईमेल आईडी जो यहाँ पर दे रखी है A double S P L E exam at the rate B S C H dot O R G dot in के माध्यम से बोर्ड कार्यालय को भेजकर एक से अधिक बार आवेदन करने संबंधित त्रुटि का समाधान करवाएं। इस बारे संबंधित अभ्यर्थियों को उनके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से भी सूचित कर दिया गया है। हाँ जी, कई बच्चों ने गलती से जो है वो दो बार रजिस्ट्रेशन कर लिया है अलग अलग प्रकार से। वैसे तो हो नहीं सकता पर कईयों ने कर रखा है, उनके दस पेजों की सूची भी जारी की गई है। तो ऐसे बच्चों को मैसेज भी भेज दिया गया है और आगे मैं लिस्ट भी दिखाऊंगा। उस लिस्ट में अगर आपका नाम है तो आपको बोर्ड से संपर्क करना पड़ेगा और दी गई ईमेल आईडी पर ये संबंधित जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे सेंड करने पड़ेंगे। तो आपका जो है फिर वो आवेदन फॉर्म जो है वो आपका ठीक हो जाएगा। चलिए अब हम आपको वो लिस्ट दिखाते हैं। वीडियो में जो है वो ये लिस्ट क्लियर ना दिखे, मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना है। आपको गूगल पर जाकर BSEH type करना है और हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आ जाना है। HBSE की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी दे दूंगा। आप वहां से भी जो है वो हरियाणा बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर सीधा जो है वो वहां पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा, आपको सीधा लिखा दिख जाएगा नोटिस सेक्शन के अंदर कि लिस्ट ऑफ कैंडिडेट्स जो जिन्होंने डबल रजिस्ट्रेशन किया है। तो आप एक बार सभी जाकर उसको ज़रूर चेक कर ले। कई बार जो है वो गलती से भी कोई आ सकता है तो आप एक बार उसको ज़रूर चेक कर ले ताकि आपको भविष्य में किसी भी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े। अगर आपका इस लिस्ट में नाम है और अगर आपके पास एसएमएस भी आया है तो हम आपको आगे इस वीडियो में बताएंगे कि आपको जो है वो क्या कुछ करना है। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि अगर जिनका इस लिस्ट में नाम है तो उनको कौन सा फॉर्म भरना है और कैसे क्या कुछ करना है।
तो ये वो देख सकते हैं आप, ये अंडरटेकिंग है, इसका जो है वो आप वीडियो पॉज कर कर स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, वरना आप हरियाणा बोर्ड की वेबसाइट से भी जो है वो उसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें बताया गया है कि प्रमाणित किया जाता है कि मैं यानी आपको अपना नाम लिखना है, जैसे सपोज आपका नाम अमित है तो आप लिख सकते हैं प्रमाणित किया जाता है कि मैं अमित सुपुत्र रमेश, जैसे एग्जाम्पल आप अपने फादर का नाम लिख देना, निवासी आप जहाँ के भी जिस भी ज़िले के हो, जैसे करनाल से तो करनाल लिख देना, रोहतक भिवानी जिला जहाँ से भी आप वो वहाँ पर अपने ज़िला भर देना है। उसके बाद आपको नीचे लिखना है कि यह है कि मैंने हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा 2022 से तो अपना लेवल लिखना है वन टू थ्री आपने कौन से लेवल के लिए अप्लाई किया है। और फिर आपको नीचे लिखना है कि एक से अधिक आवेदन किए हैं जिनकी रजिस्ट्रेशन संख्या, मतलब आपने दो आवेदन कर दिए हैं और उनकी रजिस्ट्रेशन संख्या भी आपको दोनों की लिखनी है कि कौन कौन से रजिस्ट्रेशन संख्या पर आपने आवेदन किए हैं। तो फिर आपको दूसरे पॉइंट में ये लिखना है कि मैं लेवल, मान लीजिए आप वन की, टू की, थ्री की जिसकी भी परीक्षा देना चाहते हैं वो लेवल, और फिर वो रजिस्ट्रेशन संख्या यानी कौन सा रजिस्ट्रेशन आप रखना चाहते हैं। सपोज़ आपने दो रजिस्ट्रेशन किए हैं तो आप जोन सा भी रजिस्ट्रेशन रखना चाहते हैं वो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के के तहत डैश विषय आपका सब्जेक्ट भी लिखना है कि आप कौन से लेवल के ये रजिस्ट्रेशन नंबर की इस सब्जेक्ट के आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। और लास्ट में आपको जो है वो डेट डाल देनी है, आपने साइन कर देना है, अपना एड्रेस और मोबाइल नंबर डाल देना है। इसके साथ में आपको जो है वो अपनी टेंथ की डीएमसी, ट्वेल्थ की भी डीएमसी और आपको जो है वो अपना आधार कार्ड और ये अंडरटेकिंग और साथ में जो है वो आपको जिसका भी आप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं जी, वो एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको जो है वो अटैच करना है जिसका आप रजिस्ट्रेशन बरकरार रखना चाहते हैं, जिसका जो है वो आप मानते हैं कि भाई ये यही इससे ये रजिस्ट्रेशन मेरा ठीक है, मैं इसी पर ही जो है वो एग्ज़ाम दूंगा। तो वो रजिस्ट्रेशन ये पांचों चीज़ आपको अटैच कर कर जो मैंने आपको शुरू में ईमेल आईडी बताई थी उस पर आपको जो है वो मेल कर देने हैं। साथ में हरियाणा बोर्ड की हेल्पलाइन नंबर जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनके हेल्पलाइन नंबर बता दूंगा, आप उन पर भी एक बार कॉल कर ले और उनको अपनी सारी प्रॉब्लम बता दे और फिर उसके बाद आप उनको मेल कर दे तो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होगी। तो I hope आप सभी को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।